कर्नाटक चुनाव में बीजेपी ने यूसीसी का मुद्दा उठा दिया। वहीं उत्तराखंड में 30 जून तक इसका ड्राफ्ट भी तैयार हो जाएगा। उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी ने आज तक से एक्सक्लूसिव बातचीत में ये बातें कही। उन्होंने भू कानून, अवैध निर्माण समेत कई मुद्दों पर हमारे संवाददाता अंकित शर्मा के साथ बातचीत की।
उत्तराखंड में आप कानून लेके आ रहे हैं कि उत्तराखंड में जिसको भी जमीन लेनी होगी उसे उसका बैकग्राउंड चेक होगा, इसमें क्या डिटेल्स हैं सर?
पिछले सालों के जो अनुभव आते हैं उसमें बहुत सारे लोग ऐसे भी आ गए जिनके कारण से कई बार यहाँ पर कानून व्यवस्था की स्थिति और अन्य प्रकार की जो स्थितियां हैं वो बिगड़ी है, क्योंकि वेरिफिकेशन पहले नहीं हुआ है, पहले जानकारी नहीं हुई है। इसलिए हमने तय किया है, मंत्रिमंडल में सो मोटो अभी फैसला किया है कि आगे जो भी यहाँ पर जमीन खरीदेगा उसको उसके पीछे का भी जो है जो रिकॉर्ड है वो देखा जाएगा कि किस प्रकार की पृष्ठभूमि रही है, और उसका एक हम पूरा चार्ट बनाएंगे। उन चार्ट के आधार पर उनको परमिशन भी लेनी होगी कि आखिर क्यों यहाँ पर आना चाहते हैं, क्या काम करना चाहते हैं।
वन विभाग और वन क्षेत्र हो या सरकारी जमीन हो, अभी लगातार प्रशासन जो है कार्रवाई कर रहा है, अतिक्रमण तोड़ा जा रहा है, उसमें मजारे भी शामिल हैं, तो ये कार्रवाई जारी रहेगी। और आगे किस तरह से आप कार्रवाई कर रहे हैं, किस तरीके से इसको लेके चल रहे हैं?
नहीं, वो ऐसे एक हज़ार से भी ज़्यादा स्थान हैं जो चिन्हित किए गए हैं जहां पर ये अतिक्रमण हुआ है और कहीं ना कहीं कब्जा हुआ है, तो उसको मुक्त करवाने की कार्रवाई चल रही है। अभी तीन सौ एक स्थानों पर ये अतिक्रमण मुक्त कराया गया है। ये पूरा का पूरा साफ किया जाएगा। प्रशासन अपना काम इस पर तेजी से कर रहा है, सभी विभाग इस पर काम कर रहे हैं।
इसमें सर तीन सौ कुछ मंदिरों के आने की भी बात कर हो रही थी, तो मंदिरों को और गुरुद्वारों को जो प्रशासन जैसे बता रहा है या वन विभाग में एक रिपोर्ट आई थी, उसको कैसे लेकर चल रहे हैं?
अभी जो चिन्हित किए गए हैं उन सब पर कार्रवाई हो रही है और प्रशासन उस पर काम कर रहा है अपने स्तर से
तो चाहे मंदिर हो, गुरुद्वारा हो या मजार हो, सब पे कार्रवाई होगी जो अवैध निर्माण है।
कर रहा है। जहां पर अतिक्रमण है उसको हटाने का काम हो रहा है।
दो हज़ार बाईस में चुनाव से पहले आपने घोषणा करी थी कि उत्तराखंड सबसे पहला राज्य बनेगा और यूसीसी आप लेकर आएंगे, और काफी तेजी से उस, आपने उस पर काम भी किया है। अभी कहा जा रहा है कि अगले कुछ महीनों में यूसीसी भी आ सकता है, तो यूसीसी कितनी जल्दी आएगा?
देखिए, यूसीसी समान नागरिक संहिता, यूनिफॉर्म सिविल कोड, उसका ड्राफ्ट हमारा अंतिम चरण में है। तीस जून तक वो ड्राफ्ट कमेटी बना देगी और ड्राफ्ट के बनते ही उसको हम लागू करने की दिशा में आगे बढ़ेंगे। और ये ड्राफ्ट हमारा पूरे देश के अन्य राज्यों के लिए भी एक मॉडल के रूप में काम करेगा। इसलिए उसके सभी पहलुओं को सभी प्रकार से ठीक प्रकार से उस पर काम करने के बाद उसको लागू किया जाएगा और हर वर्ग के लिए जो है वो लाभकारी होगा। मैं कहूँगा कि उससे कहीं ना कहीं आने वाले समय में चाहे मातृशक्ति की बात हो, उसको उत्थान की बात हो, विशेष रूप से हमारी मातृशक्ति के लिए वो कानून बहुत ही सहायक होगा।